हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? और आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो आइए देखिए कितने सारे फ्लावर पर्सलिन और पोर्टुलाका में आए हैं और सावन में सब हरा ही हरा हो गया, हर तरफ़ हरियाली ही हरियाली दिखाई दे रही। देखिए कितने प्यारे प्यारे फ्लावर आ गए हैं सब तरफ़ हरियाली और फ्लावर। ये देखिए पीले पीले फूल, उसमें ये मधुमक्खी भी बैठी है। ये देखिए कितने प्यारे फ्लावर। तो चारों तरफ़ हरियाली और फूल, मौसम बहुत ही अच्छा हो गया है। पेड़ पौधों में भर भर के फूल आए हैं और पौधे बहुत खुश हैं। तो आइए चलते हैं, टॉपिक पे चलते हैं। आज हम मधुकामिनी के बारे में बात करेंगे, जिसे मुरैया भी कहा जाता है। तो सारे पौधों, पेड़ पौधों में फ्लावर तो आए हैं, पर मधुकामिनी की बात ही अलग है। इसमें इतने ज़्यादा फ्लावर आए हैं। चलिए आपको हम दिखाते हैं। बहुत फ्लावर और बहुत कलियां आई हैं। देखिए एकदम भर भर के कलियां आई हैं गुच्छों में। देखिए कितने गुच्छे, कितने बड़े बड़े गुच्छे इकट्ठे। आप इसका गुलदस्ता भी बना सकते हैं, इतना सुंदर। ये आप इसके बगल में अगर खड़े हो जाते हैं, इतनी भीनी महक कि मैं आपको बता नहीं सकती। इतनी भीनी भीनी सुगंध कि मन प्रसन्न हो जाता है। तो आइए दिखाते हैं दूसरे दिन सुबह इसकी सारी कलियाँ बंचेस में खिल खिल के देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। देखिए कितने प्यारे प्यारे फ्लावर एकदम महक रहे हैं, मधुमक्खियाँ घूम रही हैं इसके ऊपर। तो इस सीज़न में आप भी मधुकामिनी का एक पौधा लाएं, अपने घर में ज़रूर लगाएं, चाहे गमले में लगाएं या फिर आप ज़मीन में लगाएं, जैसी आपकी स्पेस हो, छत पे लगाएं, कहीं भी लगाएं। ये बहुत ही अच्छा और खूबसूरत पौधा है। ये अभी देता है सिर्फ एक दो महीने ठंडी में, जन दिसंबर जनवरी में फ्लावर नहीं, फ्लावरिंग नहीं होती है। बाकी सारे सीज़न ये फ्लावरिंग करता रहता है। और अभी एक बार खिल गया, फिर से इसमें कली बनेंगी और फिर खिलेगा। इसी तरह ये नवंबर दिसंबर तक खिलता रहता है और फिर फरवरी मार्च से फिर से खिलना स्टार्ट हो जाता है।
इसको वेल्डन मिट्टी चाहिए अगर आप गमले में लगाते हैं। चालीस परसेंट गार्डन सॉयल और तीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद और तीस परसेंट रेत या रिवर सैंड। ये तीनों को मिला के आप वेल्डन मिट्टी बनाइए और गमले में भरिए और पौधे को लगाइए और बहुत अच्छे से चलेगा। पानी नहीं जमा होना चाहिए ज़्यादा। आप, ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, बहुत आराम से आपके घर पे चलेगा और भर भर के फूल देगा। बारिश में तो इसके क्या कहने, बहुत फूल बंचेस में आते हैं। तो आप इसको ज़रूर लगाइएगा। इसमें कई किस्में आती हैं, जैसे मिनी कामनी और भी एक दो वैरायटी आती हैं। अब बड़े, बड़ी पत्तियों वाली भी कामनी, madhu kamini आती है। तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। आप इसको एक बार अपने घर में ऐड करेंगे तो आप देखेंगे ये सालों साल चलता रहता है, सालों साल भर भर के फूल देता है। मैंने अपने इस प्लांट को गर्मी भर कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया था, फिर भी इसमें काफ़ी फ्लावर आए थे अभी पंद्रह बीस दिन पहले। तो हमने जो पूजा में फूल माला हम चढ़ाते हैं तो एक जगह हम इकट्ठा कर रहे थे, तो हम सोच काफ़ी वो वर्मी कंपोस्ट टाइप का बन गया था। काफ़ी दिन, करीब दो तीन महीने का हो गया था, रखे रखे काला हो गया था। तो हमने इसी को इसकी जड़ के पास इस उसको डाल दिया, तो इसमें इतना तुरंत इसमें तीन चार दिन के बाद इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो गई। तो हमारा जो फूल माला किसी के पैर के नीचे नहीं पड़ना चाहिए, तो वो भी हमारा यूज़ हो गया और इसमें काफ़ी फ्लावरिंग भी हो गई। तो आप भी इस जैसे आप फूल माला चढ़ाते हैं तो आप कहीं इकट्ठा कर लीजिए और वो भी बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र का काम करती है। तो हमने यही डाला था और मेरे ये madhu kamini में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हुई है। इतनी कभी नहीं हुई थी जितनी इस बार इसमें फ्लावरिंग हुई है। तो देखिए हमारा पौधा बहुत ही झूम के खिला है अब की बार। तो आप फूल माला को भी आप जैसे पूजा करते हैं तो कहीं इधर उधर ना फेंकिए, कहीं इकट्ठा करके रखिए और अपने पौधे में डालिए। पौधे बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करेंगे, क्योंकि वो वर्मी कंपोस्ट जैसे लीफ कंपोस्ट होता है वैसे ही बन जाता है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते।